नमस्कार दोस्तों, Market Analysis के एक और वीडियो में आप सबका स्वागत है। इस वीडियो एक खास है क्योंकि मैं इसमें तीन ऐसे स्टॉक बताऊंगा जो आप लंबे अवधि के लिए थोड़ा-थोड़ा अक्यूमुलेशन कर सकते हैं, क्योंकि उसका अभी लेवल जो चल रहा है वहाँ से नीचे गिरने का थोड़ा चांस कम है, क्योंकि बार-बार हम चार्ट पे फिर बाद में देखेंगे कि वो कैसे उस लेवल से वो बाउंस होता है। और फिर इस वीडियो में हम देखेंगे Nifty, BankNifty और कुछ स्टॉक भी देखेंगे जो हमें अगले हफ्ते के लिए अच्छा सा प्रॉफिट दिला सकते हैं, और हम option chain का भी एनालिसिस करेंगे। तो पहले चलते हैं स्टॉक्स पे। तो जो मैं अभी लॉन्ग टर्म के लिए बता रहा हूँ उसमें पहला जो स्टॉक है वो आईसीआई बैंक है। उसका रिजल्ट भी आने वाला है और एक्सपेक्टेशन भी है उसका अच्छा है, पर मैं उसके रिजल्ट के हिसाब से नहीं बता रहा हूँ। मैं ये बता रहा हूँ कि ये जब स्टॉक ने यहाँ से रैली स्टार्ट किया था, यानी कि लास्ट मार्च से, फिर उसका जो अभी ये रिट्रेसमेंट आ रहा है वो 38% के आके यहाँ से सपोर्ट ले रहा है। और अभी क्या हो रहा है कि जहाँ पे उसका twenty three point, point twenty three है वहाँ पे जाके ये अभी होल्ड कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे रिजल्ट का एक इंतजार है। तो और यहाँ पे अगर आप देखोगे ना लॉन्ग टर्म चार्ट पे, तो ये जो इसका पिछला रेजिस्टेंस था उसके ऊपर जाके हमने क्लोज करना चालू कर दिया है। यानी कि क्या है कि ये जो लाइफ टाइम हाई बोल सकते हो, यानी कि पिछले 2-3 साल में जो यहाँ पे हाई था उसके ऊपर ही हम लोग अभी सस्टेन कर रहे हैं। तो ये एक जो ब्लू लाइन है वो प्रीवियस यानी जो मार्च में फॉल हुआ था उससे भी आगे जहाँ पे हाई बना था उसके ऊपर हम यहाँ पे क्लोज कर रहे हैं। तो यहाँ पे बेस्ट क्या होगा कि अगर मंडे या कभी भी रिजल्ट के बाद में एक अगर डीप आता है तो आपको इस लेवल पे यहाँ पे ऐड करना चालू करना चाहिए, यानी बिटवीन 530 टू 520 के आसपास या 500 यहाँ पे जब भी मिले आपको। और आपको होल्ड यहाँ पे कब तक ऐड कर सकते हो, ये लेवल तक 475। आपका जो स्टॉप लॉस होगा वो 470 के नीचे होगा, आपका लॉन्ग टर्म के लिए मैं बोल रहा हूँ। और अगर यहाँ पे जैसे अगर मंडे का गैप अप हो जाता है, क्योंकि ज़्यादातर क्या होता है कि ऐसा कोई सिनेरियो आता है, ये इनसाइड बार कैंडल बनता है, यहाँ पे काफ़ी सेलर है, अगर ये मंडे इस लेवल के ऊपर यानी कि 583 के ऊपर खुल के सस्टेन कर रहा है तो यहाँ पे नीचे आने का चांस कम है और यहीं से वो फिर आगे बढ़ने लगेगा। तो आप क्या कर सकते हो, इस लेवल पे भी एंटर कर सकते हो। फिर वापस अगर ये लेवल आता है 552 थोड़ा ऐड कर सकते हो और ये 523 पे ऐड कर सकते हो। फिर स्टॉप लॉस आप आपका 475 करके रख सकते हो। आईसीआई बैंक आपने देखा होगा सिक्योरिटी का उसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा दिया गया है।
अगर हम आप वॉल्यूम देखोगे तो पिछले जो दो कैंडल है उसका वॉल्यूम भी मूविंग एवरेज से ज़्यादा है, एमएससीडी पॉजिटिव क्रॉस कर रहा है और आरएसआई भी उसका अपवर्ड मूव डायरेक्शन कर रहा है। तो ये तीन कॉम्बिनेशन इसमें मिल रहा है। मैं बाद में मेरे Telegram ग्रुप में इसका डिलीवरी परसेंटेज भी डाल दूंगा हाईलाइट करके, तो आपको पता चलेगा कि इसमें कैसे डिलीवरी अभी आ रहा है और उसका कौन सा लेवल हमें यहाँ पे ध्यान रखना है। ज़्यादातर क्या होता है, जो भी डिलीवरी परसेंटेज होते हैं उसका जो हाई, यानी कि अगर नॉर्मल चलता रहता है 20-30% डिलीवरी, और एक दिन ऐसा आप देखते हो कहीं पे या 5% हो गया या तो फिर एकदम से 45 हो गया, तो आप जो 45 वाला होता है ना डिलीवरी, उसका आपको हाई और लो नोट करके रखना है और जब भी उसको क्लोज करे उसके ऊपर आप उसी डायरेक्शन में ट्रेड कर सकते हो। अगर यानी लो ब्रेक किया आप नीचे की साइड और हाई ब्रेक किया तो उसके ऊपर की साइड, आपको कंफर्म उसमें 3 से 4% प्रॉफिट मिल सकता है। वो बाद में मैं उसमें बताऊंगा कि वो डिलीवरी परसेंट से हम कैसे ट्रेड कर सकते हैं। मैं एक ये आईसीआई बैंक का मैं उसमें डिलीवरी परसेंटेज डाल दूंगा, तो आप उसको ट्रेड कर सकते हो। दूसरा मेरा बैंक में ही है एचडीएफसी बैंक। तो एचडीएफसी बैंक देख सकते हो कि पिछले लास्ट अक्टूबर से यहाँ पे कितने करीबन like one two three four five five time यहाँ पे आके उसने सपोर्ट लिया है। जो मैंने लास्ट टाइम भी बताया था उसका ये जो सपोर्ट है 1370 1350 के बीच में है। जब उसका रिजल्ट आया था उसी दिन मैंने बोला था कि ये 1370 पे सपोर्ट लेगा और वहाँ से एक बाउंस करेगा, तो उसी दिन हमने देखा था एक बाउंस आया था। फिर आप देख सकते हो यहाँ पे अभी तो इसमें ये जो एक ट्रेंड लाइन नीचे से आ रहा है डेली चार्ट पे, इसका भी सपोर्ट कहाँ पे आ रहा है 1352, और अगर ये हम काउंट करें तो यहाँ पे आ रहा है कितना 1370। सो ये 1370 एक बेस्ट है। अगर अपॉर्चुनिटी मिलता है हमें ये लेवल के बीच में बाय करने का, तो आप बाय करके रख सकते हो। तो इसमें आपका स्टॉप लॉस कहाँ पे आएगा, स्टॉप लॉस आपका ये आएगा लॉन्ग टर्म के लिए कहाँ पे 1170, तब तक आप उसको होल्ड करके रख सकते हो। ये 11 क्यों, आप अगर पिछला चार्ट देखोगे तो यहाँ पे ये जो पूरा कंसोलिडेशन जोन था ना, इसको ये ब्रेक नहीं करेगा क्योंकि यहाँ पे बायर बैठे हुए। तो आप जब भी देखोगे ना इस लेवल पे आता है, यहाँ पे हमें बाइंग मिल जाता है, यानी 1300 के आसपास हमें बाइंग मिल जाता है। तो आपको उसी हिसाब से रखना है। हमें ये स्टॉप लॉस क्यों दे रहा हूँ, क्योंकि आप लॉन्ग टर्म के लिए बाय कर रहे हो, तो यहाँ तक जब तक आता है गिरता है आप उसको बाय करके रख सकते हो। आपको डरना कब है, खाली जब वो 1170 के नीचे क्लोज करे, जब तक यह क्लोज ना करे आप उसको लॉन्ग करके रख सकते हो। तो अगर इसके ऊपर ये ट्रेड करना चालू कर दिया, अगर इंट्राडे आप कर रहे हो 1430 के ऊपर ट्रेड करना चालू करेगा, आप उसको इंट्राडे में बाय करके जा सकते हो। आपको पहला टारगेट आएगा 1470 आपको मिल सकता है। इसका रजिस्टेंस कौन सा आएगा, जैसे कि आप डेली चार्ट पे देखते हो ये ट्रेंड लाइन नीचे आ रहा है, यहाँ पे उसका रेजिस्टेंस आएगा वो जो 1500 के आसपास है। यहाँ पे जाके हमें देखना है, अगर कंसोलिडेशन किया, इसको ब्रेक नहीं किया 1470, तो हम क्या करेंगे, फिर जब भी इसका ये जो हाई होगा स्विंग वो क्रॉस करेगा, हम उसको बाय करेंगे। कंसोलिडेशन कैसे होता है ये देखो यहाँ पे, तो यहाँ पे आने के बाद एक बार रुकता है, फिर आपका ट्रेड अगर यहाँ पे लॉन्ग करना है तो कौन सा होता है, ये ग्रीन वाला जो कैंडल है, ये वाला ग्रीन, उसके ऊपर जब बाय करता मीन्स क्रॉस करता है तब हमें लॉन्ग करना है। उस हिसाब से आप इसमें एच डी एफ सी को भी रख सकते हो। इसका भी मैं डिलीवरी परसेंटेज ग्रुप में ऐड कर दूंगा। तो दोस्तों मैं जो ये मेरा ग्रुप है Astute Trader Telegram है, जहाँ पे मैं ऐसे लेवल भी अपडेट करता हूँ और ये मैं डिलीवरी परसेंट जो अभी बता रहा हूँ मैं अभी वो यहाँ पे अपडेट कर दूंगा। तो दोस्तों अगर आप इसमें मेंबर नहीं हो तो मैंने लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हो। अगर दोस्तों आप इस चैनल पे नए हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो आपके दोस्तों के साथ भी आप शेयर कर सकते हो। Thank you. अभी हमारा इसके बाद में आता है, ये दो स्टॉक तो हो गया, तीसरा क्या जो सबसे अच्छा सब मानते हैं रिलायंस, उसको हम जाके, क्योंकि रिलायंस स्टॉक में अभी ऐसा कुछ है नहीं कि इस, हम गिरावट आने का उसका सोचे आ गया, क्योंकि ये क्या है अभी पूरा पैरेलल लाइन में चल रहा है। उसका जो अभी सपोर्ट है ये आ रहा है करीबन वन एटीन हंड्रेड। तो हमें बाय कब करना है, बाय अभी अभी हमें इसमें बाय नहीं करना है, हमें वेट करना है। हमें क्या करना है, अगर रिजल्ट के टाइम पे कुछ गिरावट आती है तो आप मिस मत करना उसको बाय करने के लिए। कौन से लेवल पे, ये लेवल पे आपको ये लेवल पे यानी कि जो 1830 से 1800 के बीच में आता है तो हम उसको बाय करेंगे। अभी इसको बाय नहीं करेंगे क्योंकि अगर आप देखोगे ना यहाँ पे क्या होता है कि एक गैप डाउन आता है, उसके बाद ये फॉल कंटिन्यू करता है, नेक्स्ट फिर उसका कंसोलिडेशन होता है, उसी के बीच में होता है। तो यहाँ पे जैसे कि ये इनसाइड बार कैंडल बना था जिसका ब्रेकआउट हमें अभी हमें मिला नहीं है इतना कि उसके हम उसको आ, कैरी करके जा सकते हैं। तो रिलायंस में क्या, अगर मैं ये इनसाइड बार का काउंट करूँ ना तो यानी कि यह 1961 हाई था, 1966, 1900, तो इसका टारगेट क्या आता है 1840। तो यहाँ पे कौन सा आया था 1876, यानी कि अभी भी इसका लोअर साइड एक पेंडिंग है। तो अगर वो रिजल्ट के टाइम पे या उसके पहले आ गया कुछ तो हमें यहाँ पे एक अच्छा अपॉर्चुनिटी मिलेगा बाय करने का। और दोस्तों अभी तक रिलायंस ने उसका रिजल्ट का अनाउंस डेट का अनाउंसमेंट नहीं किया है। जब भी वो रिजल्ट का अनाउंसमेंट करेगा हमें एक शॉर्ट कवरिंग देखने को मिलेगी। तो अगर आप इंट्राडे या स्विंग ट्रेड करना चाहते हो तो आप ध्यान रखना, कभी भी जब रिलायंस उसका डेट अनाउंस कर दे आप उसको एक लॉन्ग करके जाना। मंडे के लिए आप क्या कर सकते हो, 1920 के ऊपर आप लॉन्ग करके जा सकते हो। तो ये जो तीन स्टॉक थे वो मेरे लॉन्ग टर्म के हिसाब से थे। अब हम देखते हैं कि हमें नेक्स्ट वीक में कौन सा अच्छा ट्रेड मिल सकता है। तो मेरा पहला जो स्टॉक है ना वो कॉनकोर है।
कॉनकॉर जैसे कि आप जानते हो कि मुझे एम पैटर्न ज़्यादा पसंद है, वैसा ही यहाँ पे एक एम पैटर्न बन रहा है और यहाँ से हम देखें तो जो ये वीक है यहाँ पे काफ़ी दिखा रहा है कि यहाँ सेलिंग प्रेशर इतना है कि ये यहाँ पे जाके बार बार रिजेक्ट हो रहा है, हर एक बार ये ट्रेंड लाइन के आसपास जाके रिजेक्ट हो रहा है। तो यहाँ पे भी आप ट्रेड ले सकते हो जब ये लेवल यानी कि फाइव फोर्टी के नीचे अगर ट्रेड करने लगे आप उसको शॉर्ट करके जा सकते हो। तो पहले तो आपको ये टारगेट मिल जाएगा करीबन 526। अगर इसने एक दिन क्लोज कर दिया 526 के नीचे तो फिर आपका आएगा टारगेट 495, जो यहाँ जहाँ से इसने एम पैटर्न स्टार्ट किया था वहीं पे मिल जाएगा। आप देख सकते हो आरएसआई नेगेटिव है, एमएसीडी नेगेटिव है ना, वॉल्यूम टोटल मिसिंग है। तो हमें यहाँ पे एक अच्छा सा ट्रेड मिल सकता है कॉन्टर सॉरी कंटेनर कॉरपोरेशन में, कॉनकॉर में। फिर आता है मेरा एक और स्टॉक है JSW steel. JSW steel में अगर नोटिस आप करोगे तो यहाँ पे एक कैंडल के बाद में जब भी यहाँ पे ऊपर गया है मार्केट, वॉल्यूम पूरा ड्राई है, यानी कि वॉल्यूम नीचे आ रहा है, प्राइस ऊपर जा रहा है, आरएसआई नीचे आ रहा है, एमएसीडी क्रॉस हो रहा है नेगेटिव साइड। तो यहाँ पे एक अच्छा सा हमें सेल मिल सकता है। तो हम सेल कब करेंगे? जब हम ये फ्राइडे के लो के नीचे ट्रेड करना चालू करेंगे, यानी 625। 625 के नीचे आप इसको शॉर्ट करके जा सकते हो और पहला आपका टारगेट जो आएगा वो 600 या 596, यानी आपको पता होगा मैंने कुछ दिन पहले मैंने इसको ग्रुप में भी अपडेट किया था चार्ट के साथ कि जब भी ये 600 के आसपास मिले वो बाय कर लेना। वो उसमें रीज़न क्या था वो मैं बताता हूँ। मैं वो अपडेट किया था इस लेवल के, ये जब कैंडल बना ना तब मैंने बोला था कि एक बड़ा कैंडल बन गया है अभी, अभी एक एक यहाँ से प्रॉफिट बुकिंग आएगा फिर, तो जब भी प्रॉफिट बुकिंग आता है तो ये मैंने इसका लेवल दिया था कि 600 के आसपास हमें एक बाइंग करना है। तो वही लेवल हम वापस यहाँ पे रिटेस्ट करेंगे जो आएगा 596। अगर 595 के नीचे हम क्लोज करने लगे तो फिर हमें इसमें अच्छी सी एक गिरावट दे सकते हैं, देख सकते हैं। तो JSW steel भी आप उसको शॉर्ट साइड देख सकते हो। और हमारा एक और स्टॉक है PD light. PD light PD light में क्या है कि अगर आप सिंपल ये पैटर्न देखोगे तो यहाँ पे क्या हुआ है कि ये डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न को यहाँ पे उसने ब्रेक कर दिया है। डिसेंडिंग क्या होता है कि यहाँ से प्राइस आपका लोअर हाई बनाता रहता है और आपका लो होता है वो एकदम सिमिलर रहता है, यानी कि हॉरिजॉन्टल लाइन में रहता है।
फिर जाके उसने यहाँ पे एक ब्रेकआउट दिया, फिर यहाँ पे एक पुल बैक दिया, वापस एक ब्रेकआउट, अभी जाके वापस वही ट्रेंड लाइन के आसपास उसने सपोर्ट लिया हुआ है। <coughs> तो हम लोग इसको कहाँ पे बाय करेंगे? बाय करना है तो हमें इस लेवल पे करना है, यानी 1800 के 1808 के ऊपर जब ये ट्रेड करें हम बाय करेंगे तो वापस हमें एक और पुल बैक मिलेगा जिसको ये पैटर्न कंप्लीट करेगा डबल टॉप पैटर्न का, जो हम एम पैटर्न भी बोल सकते हैं। अगर ये सिनेरियो हुआ यहाँ पे तो एक मैं ड्रॉ करता हूँ कि एक कैसे सिनेरियो इसमें बन सकता है। तो अभी यहाँ पे कंसोलिडेशन हो रहा है, तो हम मैं एम पैटर्न जो बोल रहा हूँ ना वो ऐसे हो सकता है। तो हम इस पैटर्न को ट्रेड करेंगे। ऐसा नहीं कि अभी मैंने ड्रॉ कर दिया तो हो ही जाएगा, हमें वेट क्या करना है ये लेवल का। अगर ये लेवल यहाँ से इसने ब्रेक कर दिया तो फिर ये पैटर्न नहीं होगा, फिर यहाँ से ये नीचे की साइड आएगा जो ये लेवल को वापस टेस्ट करेगा 1664 के आसपास। तो पीडी लाइट एक है। एक अच्छा और जो चार्ट है जो हमें शॉर्ट साइड में भी मिल सकता है प्रॉफिट, जो है टाटा मोटर का। तो अगर आप देखोगे टाटा मोटर में 15 मिनट में भी लेता हूँ उसको, तो 15 मिनट में अभी आप देखोगे तो यहाँ पे क्या दिख रहा है, एक डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न जैसे बन रहा है। यहाँ पे मैं अगर ड्रॉ करूँ ऐसे और तो यहाँ पे भी जो हाई है वो प्रीवियस हाई से लोअर बना रहा है और यहाँ पे सपोर्ट एक ही जगह पे ले रहा है। तो यहाँ पे एक चीज़ क्या हो सकता है कि हमें देखना है कि ये जो इसका टू ये लेवल यानी कि प्रीवियस फ्राइडे को जो लो था उसके नीचे अगर ट्रेड करने लगे तो हम उसको शॉर्ट करके जाएंगे। यानी अगर आपको शॉर्ट करना है तो टू टू नाइन्टी का वेट करो, 290 इसको ब्रेक करता है तो आप उसको शॉर्ट करके जा सकते हो। फिर ये जा सकता है कहाँ पे, 280 तक ये आ सकता है टाटा मोटर। फिर जाके हम यहाँ पे देखेंगे कि इस लेवल पे यानी 284 से 281 के बीच में यहाँ पे क्या इसका सपोर्ट बनता है, क्या कौन सा कैंडल बनता है, उस पर हम जाके ट्रेड कर सकते हैं। दूसरा चीज़ ये हो सकता है अगर ये हम गैप अप ओपन हो गए इस लेवल यानी 296 सस्टेन कर लिया वन आवर, तो चांस है कि यहाँ पे हम वापस ये <coughs> 300 को विजिट करेंगे यहाँ पे, क्योंकि इसका रेजिस्टेंस अभी बन गया है। अगर आप देखोगे, एक मैं ड्रॉ लाइन करूँ तो इस लेवल पे उसका ये पिछला जो सपोर्ट था वो भी रेजिस्टेंस बन गया, ये भी सपोर्ट अभी रेजिस्टेंस बन गया है। तो यहाँ पे अभी ये जो रेंज है ये 10 पॉइंट का है, उसके जिस साइड ब्रेक करे हमें 10 से 15 पॉइंट मिल सकता है टाटा मोटर में।
तो दोस्तों ये तो थे स्टॉक्स। अब हम देखते हैं index, Nifty and BankNifty. तो पहले मैं चलता हूँ आवरली चार्ट पे। तो ये है Nifty का आवरली चार्ट। यहाँ पे आप देखोगे आवरली चार्ट में क्या हो रहा है कि ये हम गैप डाउन ओपन होते हैं, फिर यहाँ से एक सपोर्ट लेके वापस चले जाते हैं, यानी ये 14,200। यहाँ पे भी देखो अच्छा सा हमें बाइंग मिल गया, यहाँ पे मिल गया, पर हमें रेजिस्टेंस जो अभी मिल रहा है ना, ये ट्रेंड लाइन के आसपास मिल रहा है। तो यहाँ पे हम ट्रेड कैसे ले सकते हैं? यहाँ पे आप इस लेवल का इंतज़ार करो इंट्राडे के लिए 14,380। जब ये 14,380 क्रॉस करता है तो आप 50 पॉइंट्स के लिए पहले बाय कर सकते हो, करें। और आपका अच्छा ट्रेड लॉन्ग में कब आएगा? जब हम इस लेवल के ऊपर सस्टेन करेंगे, यानी 14470। तो हमें थोड़ा मार्जिन रखना पड़ेगा कुछ पॉइंट्स का। इस लेवल के ऊपर हमने सस्टेन करना चालू कर दिया तो वापस हम ये पहला आएगा हमारा टारगेट 580 और उसके बाद हम यहाँ पे जा सकते हैं 14,780 के आसपास। अगर इसने यहाँ पे ही खुल गया, यानी कि मंडे इसी लेवल के आसपास खुलता है और ये ब्रेक करता है 14270, तो हम वापस वही हमारा 14,200, 14,180 लेवल को वापस यहाँ पे जाके रिटेस्ट कर सकते हैं। तो ये वन आवर पे भी एक अच्छा सा इसमें दिख सकता है। अगर आप देखो तो ये एक एम पैटर्न भी बन रहा है। अगर एम पैटर्न कंप्लीट कर रहा है तो 180 फिर से वापस हमें दिखेगा। दूसरा है हमारा BankNifty. इसमें आप देखो एक सिमिलर पैटर्न है, ओपन फिर वहाँ से सेल ऑफ, यहीं पे सपोर्ट कहाँ पे थर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास, बाउंस कहाँ तक गया थर्टी टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड। ये जो उसका पिछला जो सपोर्ट था अभी हमारा लिए रेजिस्टेंस बन गया है। वापस वही सिनेरियो, वो ओपन होने के बाद शॉल से वापस बाउंस बैक, यहाँ पे हम वही गैप डाउन ओपन हुए, वहाँ से हमने ले लिया। तो ये एक अच्छा क्या है कि कंसोलिडेशन एक ही जगह पे होता है ना, तो जब भी वो ब्रेकआउट करता है हमें उतना पॉइंट मिलेगा। अगर ये कंफर्म इसके ऊपर हमने ब्रेकआउट दे दिया तो यहाँ पे जितना गैप है ना रेंज, उतना हमें टारगेट ऊपर की साइड मिल सकता है। यानी कि इतना अभी कितना है इसका रेंज थर्टी टू थ्री हंड्रेड से थर्टी फाइव हंड्रेड, यानी कि करीबन एटीन हंड्रेड पॉइंट। तो यहाँ से हम उसका एटीन हंड्रेड पॉइंट दोनों साइड काउंट करके चल सकते हैं स्विंग ट्रेड के लिए, जब भी इसने ब्रेकआउट इसके ऊपर या नीचे दे दिया। तो मंडे क्या कर सकते हो, अगर मंडे यहाँ पे ओपन होता है ये इसी लेवल पे, तो हमें वेट करना है कि अगर यह प्राइस एक्शन बना के ये लेवल ब्रेक करता है तो हम उसको लॉन्ग करके जाएंगे। तो पहला हमारा टारगेट आएगा ये 340 और उसके बाद एट हंड्रेड तक हम जा सकते हैं। <coughs> अगर कुछ अच्छा न्यूज़ है और हम गैप अप ओपन हुआ है इसी लेवल पे, तो हमें यहाँ पे बाय नहीं करना है, हमें वेट करना है, यहाँ पे देखना है, क्योंकि हमने पिछले तीन बार यहीं से रेजिस्टेंस लिया हुआ है, तो हमें देखना है कि ये क्या यहाँ पे प्राइस एक्शन बना रहा है। अगर यहाँ पे कंसोलिडेशन होता है एक घंटा और उसके बाद में ब्रेकआउट देते हैं तो हमें फिर से 400 से 500 पॉइंट ऊपर मिल सकता है। अगर यहाँ पे कंसोलिडेशन के बाद में अगर फिर से ब्रेकडाउन दिया तो हम वापस इसी लेवल के आप 31,500 के आसपास आके क्लोज करेंगे। अभी डेली चार्ट में देखते हैं उसमें क्या कौन सा कैंडल बना हुआ है। तो जैसे मैंने यहाँ पे पहले लिखा हुआ था कि once close below 14,180 we will see a 13,600। मैं इससे नीचे अभी दे, देख नहीं रहा हूँ जाते हुए, क्योंकि ये जो लेवल है वो मैंने फिबोनाची अगर आप यहाँ से ड्रॉ करते हो ना, ये लो पॉइंट से हाई पॉइंट, तो यहाँ पे अभी आ रहा है पॉइंट ट्वेंटी थ्री परसेंट और ये आ रहा है पॉइंट थर्टी एट परसेंट। तो इससे अभी नीचे जाने का चांस नहीं है। ये नेगेटिव तभी होगा जब ये 50% करेक्शन उसके नीचे ट्रेड करने लगेगा। यहाँ पे एक अच्छा सा सपोर्ट भी है, तो उस हिसाब से मैं यहाँ पे पहला सपोर्ट ढूंढ रहा हूँ थर्टी थाउजेंड, सॉरी यहाँ पे 13,600 के आसपास। तो ये लेवल अगर ब्रेक कर दिया 14,200, तो हमें यहाँ, क्योंकि यहाँ पे आप देखोगे बीच में कोई सपोर्ट नहीं है, तो एक फ्री फॉल जैसा होगा और आपको यहाँ पे 13,600 आता हुआ देखेगा। लॉन्ग अब अभी नेक्स्ट तभी होगा जब ये लेवल यानी कि जो मैंने अभी बताया 14770 के ऊपर सस्टेन करता है, वापस हम ये लेवल यानी कि 15,200 300 के आसपास जा सकते हैं। BankNifty, BankNifty अभी जैसे हमने आवली में देखा, सिमिलर यहाँ पे दिखाया है कि ये रेंज बाउंड है। ये एक अच्छा सा पैटर्न इसमें क्या बन रहा है कि ये जो कैंडल है यहाँ पे अगर देखोगे तो इसको बेरिश कैंडल भी करते बोलते हैं, पर क्या होगा अगर ये एक कैंडल जो बनता है ना उसके ऊपर ही हम ओपन होते हैं, यानी कि 31,850 के ऊपर हो गए तो ये फिर नीचे नहीं आएगा और जिन्होंने यहाँ पे शॉर्ट किया है उनको ट्रैप करके उनका स्टॉप लॉस हिट करने के लिए 32,200 के आसपास ये चला जाएगा। तो एक ओपनिंग उसका बहुत इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान रखना। ये पैटर्न अगर आप देखोगे यहाँ पे भी है, इसके ऊपर ओपन हुआ, मैं थोड़ा जूम करके बताता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे सिमिलर पैटर्न था, तो उसने क्या किया, ओपन इसी के लेवल के ऊपर किया, इसके लेवल के ऊपर किया तो क्या हुआ, इसने नीचे नहीं आया और ऊपर यहाँ पे जितने शॉर्ट किए थे उनका शॉर्ट लेने, शॉर्ट को ट्रैप करने ऊपर चला गया मार्केट। ऐसा कैंडल एक्टिव कब होता है, जब हम उसके यहाँ पे नीचे ओपन होते हैं और फिर कंटिन्यू करते हैं, तो एक अच्छा सा फॉल भी हमें मिल सकता है, जैसे कि ये कैंडल पे है।
तो ऑलवेज क्या होता है कि हमें देखना है कहाँ पे ओपन होता है। <clears throat> क्लोजिंग प्राइस ऑलवेज इंपॉर्टेंट रहता है ऐसे कैंडल पे। ये एक है, दो, आप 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 खुद भी प्रैक्टिस कर सकते हो। आप डेली चार्ट पे जाके देखो कि ऐसा जब कैंडल बनता है तो क्या उसमें रिएक्शन आता है। आप यहाँ पे देखो, यहाँ से क्या किया, ओपन ही ऊपर किया, फिर चला गया। ये ये भी कैंडल बेरिश कैंडल ओपन ही उसके ऊपर हुआ। तो ऐसे कैंडल क्या होता है कि अभी ज़्यादातर लोग जो बुक्स वाले नॉलेज लेके आते हैं, जो बुक्स के थ्रू पढ़ाते हैं वेबिनार में, तो उसमें देखा था ऐसा कैंडल होता है या बेरिश कैंडल होता है, उसके नीचे सेल, इसको सेल करो। नहीं, ऐसा नहीं होता है। हमें प्राइस एक्शन चार्ट पे देखना है कि चार्ट हमें क्या सिखाता है दोस्तों। तो अभी देखते हैं हम option chain में क्या है। तो ये है हमारा Nifty का option chain 29 अप्रैल का। हम अभी 14,300 के आसपास क्लोज हुए हैं। तो हमारा जो रेजिस्टेंस हमें फेस करना है वो है यहाँ पे राइट साइड में 14,500 जो हमें, और उसका हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट अभी मंथली के हिसाब से आ रहा है 15,000 और उसके बाद पहले है 14,800, यानी कि 14,800 थोड़ा मुश्किल होगा उसको क्रॉस करने के लिए। पर हमारा पहला रेजिस्टेंस आएगा 14,500 के आसपास। सपोर्ट हमें दिख रहा है चार्ट में 14,000। उसके पहला सेकंड हाईएस्ट हमें जो मिल रहा है वो मिल रहा है 200, जो अभी हम लोग ने तीन बार सपोर्ट लेके वापस ऊपर आए हुए हैं। BankNifty में देखो, BankNifty ऑलवेज यहाँ पे हमें दिखता है 500 के ए यहाँ गैप में। तो हमारा हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है 31,000, जो हमने चार्ट में भी देखा कि 31,500 के नीचे 31,000 एक सपोर्ट है और 30,500 भी है। और राइट साइड में अगर देखोगे आपका जो इसमें रेजिस्टेंस हम फेस करेंगे 32,000 और 32,500 और लास्ट में आएगा 33,000। सो इस मंथ में हमें इजीली हम 33,000 क्रॉस नहीं कर सकते, यानी अगर कोई अच्छा सा न्यूज़ आ गया, कोविड का केस कम हो गया या कोई पैकेज या कुछ ऐसा अनएक्सपेक्टेड न्यूज़ आ गया तो हम इसको क्रॉस करके जा सकते हैं। फिलहाल ये वीक मैं इससे ऊपर नहीं देख रहा हूँ, 33,000 और नीचे थर्टी थ्री, थर्टी थाउजेंड। ज़्यादातर हम शायद इसी के अंदर ही क्लोज कर देंगे, 31,000 से 33,000 के बीच में ही हम लोग क्लोज इसको कर देंगे, जो आप यहाँ पे देख सकते हो। अगर मैं यहाँ पे खाली 29 का सिलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पे आप देखो 32,000 पे ह्यूज OI खड़ा हुआ है। कल ये ट्रैप कैसे हो सकते हैं, अगर ये मंडे गैप अप ओपन हुआ और हमने पहले 900 के आसपास थोड़ा कंसोलिडेशन किया और यहाँ पे फिर एक ब्रेकआउट दिया, तो ये जो 32,000 वाले आ, सेलर्स है, कॉल राइटर्स, ये उनका आ, यानी कि स्टॉप लॉस जाने का चांस हैवी हाई हो जाता है। नीचे में हमें काफ़ी सपोर्ट मिल रहा है। यहाँ पे देखने वाली चीज़ क्या है कि इन द मनी यहाँ पे पुट इंक्रीज हो रहा है, कॉल भी इंक्रीज हो रहा है, पुट भी इंक्रीज हो रहा है। अगर कल हम ओपन होते हैं और ये जो पुट का जो है ओपन इंटरेस्ट अगर यहाँ पे बढ़ने लगा तो कंफर्म चांस है कि 32,000 कॉल राइटर्स यहाँ पे शॉर्ट ट्रैप हो जाएंगे और उनका लॉस जाने का चांस है। जैसे अगर आप मल्टीपल सिलेक्ट करते हो, यानी कि हमारा नेक्स्ट आएगा 29 एंड 6 में, तो उसमें भी सिमिलर है, खाली यहाँ पे आप देखोगे तो उसका कॉल राइटर एग्जिट हो रहा है, यहाँ पे कॉल राइटर एग्जिट हो रहा है 31,500 पे। तो ये एक साइन दे रहा है कि यहाँ से मार्केट ऊपर जा सकता है। तो दोस्तों आप ऐसे एक्सेल के थ्रू या आपके option chain के थ्रू आप ये ऐसा बना सकते हो और ख़ुद एनालिसिस कर सकते हो लाइव मार्केट में भी। तो क्या होता है कि आपको पता रहता है बार के हिसाब से, क्योंकि नंबर ज़्यादातर हमें याद रहे ना रहे, पर एटलीस्ट हमने ये बार का एक कॉपी फ़ोटो ले लिया है, तो अगर पंद्रह मिनट या एक घंटे के बाद में मैं फिर से देखेंगे तो हमें मिल सकता है। मैं क्या करता हूँ, मैं तो यहाँ पे की इन कर देता हूँ मेरा डेटा, तो यहाँ से मुझे पता चल जाता है कि ओपन इंटरेस्ट में अभी क्या हो रहा है। तो दोस्तों ये था मेरा Market Analysis नेक्स्ट वीक के लिए। तो मैं आशा करता हूँ ये आपको पसंद आया होगा। Thank you.